स्पाइन में spondylolysis का मतलब है कि pars interarticularis नाम की एक चीज़ जो दो मणकों को या वर्टिब्रास को जोड़ के पकड़ के रखती है, उसका ब्रेक हो जाना। spondylolysis हो सकता है एक तरफ हो स्पाइन में या दोनों तरफ। इसकी वजह से धीरे धीरे स्पाइन में डिस्क का जल्दी ख़राब होना और मणके का एक के ऊपर एक से फिसलना, इस तरह की दिक्कतें शुरू हो जाती हैं, जिसे हम spondylolisthesis कहते हैं। spondylolysis में जैसे अगर आप देखें, इन दो मणकों के बीच में ये जगह है और ये जगह pars interarticularis कहलाती है, जो कि इन दोनों मणकों को पकड़ के रखती है। लेकिन अगर आप इसी मॉडल में देखें तो इस जगह पे ये पार्स टूट गया है। ये नॉर्मली ऐसा होना चाहिए, ऐसा, लेकिन ये टूट गया है, जिसकी वजह से कि यहाँ पे एबनॉर्मल मूवमेंट आ गया है। अब इस एबनॉर्मल मूवमेंट की वजह से ये दो जो मणके हैं ये स्टेबल नहीं रह पाते और ये आगे पीछे सरकने लगते हैं। अगर ये आगे की तरफ फिसलने लग जाता है तो हम इसको लिस्थेसिस कहते हैं।